हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं gossip town. Charu Asopa TV industry का बड़ा नाम बन चुकी है। इतनी पॉपुलैरिटी charu Asopa को अपने टीवी सीरियल से नहीं मिली जितनी ज़्यादा वो सुर्खियां अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को लेकर बटोर चुकी हैं। चारू और राजीव की शादीशुदा ज़िंदगी में अब कुछ भी बचा नहीं है। इन दोनों के रास्ते ऑलमोस्ट एक दूसरे से अलग हो गए हैं। चारू इंडिपेंडेंट लड़की है और वो अपनी ज़िंदगी को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से अपनी बेटी ziaana के साथ बिताना चाहती हैं। ऐसे में चारू अपनी fitness का पूरा ख्याल रखती हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, चारू एक बच्ची की मां बन चुकी है, लेकिन वो अपनी सेहत के साथ कोई भी कोताही नहीं बरतती। तभी तो देखिए ना, चारू ने साल 2021 नवंबर के महीने में एक अपनी बेटी को जन्म दिया था और अब चारू की बेटी एक साल की हो गई है, लेकिन चारू की fitness एज it is है। चारू की fitness में कुछ भी नहीं बदला। यहाँ तक कि आप कह सकते हैं कि चारू वक्त के साथ और भी ज़्यादा हसीन होती जा रही हैं। चारू सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं। तो चलिए आज हम चारू के उन फैंस के लिए अपना ये खास वीडियो लेकर आए हैं जो कि चारू की फिट रहने का राज यानी कि उनकी डाइट प्लान और उनके workout routine के बारे में जानना चाहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल gossip town को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए। चलिए अब आपको बताते हैं कि चारू की fitness का मंत्रा क्या है। चारू बहुत ही ज़्यादा सिंपल लड़की हैं और वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा खुले विचारों की हैं। ऐसे में चारू अपनी fitness का पूरा ध्यान रखती हैं। वो एक बच्ची की माँ है और यहाँ तक कि वो अपनी बच्ची का तो ध्यान रखती ही हैं, साथ ही साथ वो अपने लिए भी वक्त निकालती हैं। बता दें कि charu Asopa की फेवरेट एक्सरसाइज है पिलाटे, जो कि उन्होंने जब अपनी बेटी को जन्म दिया था उसके ठीक दो महीने बाद ही शुरू कर दी थी और जब उनकी बेटी नहीं हुई थी उससे पहले भी वो पिलाटे खूब किया करती थी। और यहाँ तक कि चारू ने एक इंटरव्यू में बताया था कि पिलाटे एक्सरसाइज से उनकी स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है एक्सरसाइज करने की और वो खुद को बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करती हैं।
इतना ही नहीं, चारू की माने तो वो अपनी फिटनेस के लिए खूब सारा डांस, खूब सारा योगा और खूब सारा मेडिटेशन करना प्रेफर करती हैं। दिन की शुरुआत वो गुनगुने पानी से पीती हैं और फिर उसके बाद वो ब्लैक कॉफ़ी लेती हैं। कोशिश रहती है चारू की कि वो घर का बना हुआ खाना ही खाए। अगर चारू के ब्रेकफास्ट की बात करें तो चारू अपने ब्रेकफास्ट में सैंडविच या फिर कभी-कभी सीरियल्स लेती हैं मिल्क के साथ। वही उनका जो लंच है वो बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। उनके लंच में ग्रीन वेजिटेबल, सैलेड और रोटी और सब्ज़ी शामिल होती है। वही अगर उनके इवनिंग स्नैक की बात करें तो उनका इवनिंग स्नैक भी बहुत ज़्यादा लाइट होता है। वो उसमें या तो जूस पीती हैं और या तो कभी-कभार वो ड्राई फ्रूट्स का सेवन करती हैं। वही कोशिश रहती है चारू की कि वो शाम को सात बजे ही अपना डिनर कर ले और उनका डिनर बेसिकली घर का बना हुआ सिंपल खाना होता है। हाँ, वो रात को चावल खाना अवॉइड ज़रूर करती हैं और यहाँ तक कि वो खुश रहने में बहुत ज़्यादा बिलीव करती हैं।
कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएँ।
उन्हें ऐसा लगता है कि अगर खुशी नहीं है उनके पास तो भी उन्हें पॉजिटिव अप्रोच रखनी चाहिए, जिससे उनकी आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
इस वीडियो में इतना ही।